तो आज वो दिन है यार जो marvel फैंस ना हमेशा याद रखेंगे, मैं भी याद रखूंगा, क्योंकि marvel एंड गेम के बाद से पीक नहीं कर पा रहा था, अपनी पीक को टच नहीं कर पा रहा था और चीजें बिल्कुल सही नहीं चल रही थी। लेकिन SDCC यानी कि सैन डिएगो कॉमिक कॉन में आज जो हुआ है ना marvel के पैनल में, वो बहुत ज्यादा जबरदस्त था और फैंस के लिए उससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता। और मुझे सच में वो वाली हाइप फील हो रही है जो मुझे 2018-19 के टाइम पर इन्फिनिटी वॉर एंड गेम के आसपास जो फील होती थी।
You're not the only one cursed with knowledge.
तो आज की इस वीडियो में marvel के SDCC पैनल में जो कुछ भी अनाउंस हुआ ना सब कुछ डिस्कस करेंगे, डिटेल में Breakdown करेंगे, कुछ थ्योरीज भी डिस्कस कर लेंगे। तो बिना किसी देरी के हीरोगिरी शुरू करते हैं। marvel पैनल की शुरुआत हुई थी Captain America Brave New World से, जहां पर बहुत सारी डिटेल्स निकल कर आई हैं और एक कंफ्यूजन था जो दूर हो चुका है। सब लोग कंफ्यूज थे कि आखिर जियानकार्लो एस्पोसितो यानी कि हमारे गुस्तावो फ्रिंग आखिर कौन सा रोल प्ले कर रहे हैं इस फिल्म के अंदर। लुक से तो पता नहीं चल रहा था, लेकिन अब कंफर्म हो चुका है कि वो सरपेंट सोसाइटी के लीडर का रोल प्ले कर रहे हैं जिसका नाम है साइड विंडर। तो देखो वैसे तो marvel कॉमिक्स में ना दो तीन साइड विंडर है, जिसमें से एक जो ओरिजिनल वाला है उसका नाम सेथ है और ये रॉक्सॉन ऑयल कंपनी के लिए काम करता था। इसके पास में ना एक क्लोक भी था कॉमिक्स में जिससे वो टेलीपोर्टेशन कर पाता था। अब मुझे नहीं लगता कि इस फिल्म के अंदर टेलीपोर्टेशन जैसी कोई पावर दिखाई जाएगी, क्योंकि बहुत ही ग्राउंडेड फिल्म होने वाली है। एक पॉलिटिकल थ्रिलर में अगर टेलीपोर्टेशन होने लगा तो वो बड़ा अजीब हो जाएगा। लेकिन Captain America Brave New World से एक और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन निकल कर आई है और वो ये है कि mcu के अंदर एडमेंटियम एग्जिस्ट करता है और उसका सोर्स है सेलेस्टियल। एटर्नल्स में जो सेलेस्टियल था तियामुत, जो कि अर्थ के अंदर पल रहा था और जो बाद में बाहर भी आ गया था, अब वो एडमेंटियम का सोर्स है। तो ये एक बहुत ही हटके टेक है एडमेंटियम के ऊपर marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स का, क्योंकि अब ना सोचने वाली बात है कि आखिर कौन-कौन इस चीज को एक्सट्रैक्ट कर सकता है, एडमेंटियम को एक्सट्रैक्ट कर सकता है सेलेस्टियल के अंदर से। इसके पीछे ऑफकोर्स लड़ाई चल ही रही होगी। ऊपर से आखिर ये एक्सट्रैक्शन कब चालू हुआ था? क्या तियामुत जब अर्थ से बाहर निकला था तब से ही एक्सट्रैक्शन चालू हुआ है, या फिर कुछ लोगों का हाथ इस पे तभी लग गया था जब वो अंदर पल रहा था? हे भगवान, ये बहुत कंफ्यूजिंग है। हो सकता है कि अर्थ की कोर में जब वो पल रहा था मे बी कुछ लोगों के हाथ वो तब ही लग चुका था, लेकिन ज्यादातर लोगों को इसके बारे में पता नहीं था। लेकिन जब से वो बाहर आया तब से एडमेंटियम के बारे में अब हर कोई जानता है। तो आप लोगों को क्या लगता है कि यार इस पूरे एडमेंटियम का सीन आखिर क्या है marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में, और क्या वुल्वरीन को इससे लिंक किया जाएगा?
Go fuck yourself.
और हाँ, एक सिनेरियो और बनता है यहाँ पर कि एडमेंटियम का सोर्स सेलेस्टियल सिर्फ और सिर्फ अर्थ 616 पर है, बाकी सारे अर्थ पर क्या हुआ होगा? क्या बाकी सारे यूनिवर्स में भी सेलेस्टियल ही एडमेंटियम का सोर्स है? तो यार सवाल तो मेरे मन में बहुत सारे हैं। Let's see film हमें किस तरीके से एक्सप्लेन करती है इस सारी सिचुएशन को। और हाँ, ये फिल्म रिलीज होगी 14 फरवरी को अगले ही साल, ज्यादा टाइम नहीं बचा। तो इसके बाद जो अगला पैनल था वो था thunderbolts का, और वहां पर पूरी की पूरी कास्ट मौजूद थी जो मेन टीम है। और सबसे इंटरेस्टिंग लगी वहां पर डेविड हार्बर, क्योंकि वो रेड गार्डियन के सूट में आए थे। एक अपग्रेडेड सूट है वो पिछले वाले से, जो कि मुझे उतना अच्छा लगा नहीं। हो सकता है कि फिल्म के अंदर थोड़ा बेटर लगे। तो इस पैनल में ना thunderbolts की एक क्लिप प्ले करी गई थी जिसका डिस्क्रिप्शन कुछ ऐसा है कि वहां पर येलेना बेलोवा का फेस ऑफ होता है यूएस एजेंट यानी कि जॉन वॉकर और घोस्ट से, और साथ में वो कुछ पर्सनल डीमन से भी फाइट कर रही है, यानी कि जो पुराना ट्रॉमा है उसका जो कुछ भी है वो सब कुछ भी साथ में है। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज यहाँ पर यह हुई कि उस क्लिप के अंदर ये तीनों ही लोग एक सीक्रेट मिशन पर जाते हैं, एक ब्लैक ऑप्स मिशन पर। उनका मिशन होता है कि बॉब रेनॉल्ड्स नाम का बंदा है जिसको एक्सट्रैक्ट करना है, लेकिन वहां जाकर पता चलता है कि इनका जो ये मिशन था वो एक ट्रैप था, उनके लिए ट्रैप था वो, और जो बॉब नाम का बंदा है वो बुलेट प्रूफ है। तो ये जो बॉब है उसको प्ले कर रहे हैं लुइस पुलमैन, और सच बताऊं तो ये और कोई नहीं बल्कि सेंट्री है, क्योंकि सेंट्री का भी कॉमिक्स में नाम बॉब रेनॉल्ड्स ही होता है या फिर रॉबर्ट रेनॉल्ड्स होता है। और अब क्योंकि वो बुलेट प्रूफ है तो ऑफकोर्स वो सेंट्री ही होना चाहिए। तो सेंट्री जो है वो कॉमिक फैंस का बहुत ही ज्यादा फेवरेट कैरेक्टर है, he is like the Superman of Marvel universe. लेकिन साथ ही में thunderbolt से एक और डिटेल निकल कर आई कि जो avengers टावर है अब उसको खरीद चुकी है वैलेंटीना, या फिर वो उसके कंट्रोल में है, यानी कि स्पाइडरमैन होमकमिंग के टाइम पर जो दिखाया गया था कि ये टावर बिक चुका है वो वैलेंटीना ने खरीदा था या उसके सुपीरियर्स ने खरीदा था। वैलेंटीना वही है जो इन सभी लोगों को रिक्रूट कर रही होती है हर एक फिल्म के अंदर। और अब ये जो टावर है ये हेडक्वार्टर बन जाएगा मे बी thunderbolts का। तो मुझे बड़ा दुख हो गया यार कि हमें वही सेम टावर दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर avengers नहीं है बल्कि thunderbolts है। तो thunderbolts रिलीज होगी 25 मई 2025 को। अगला पैनल था much awaited film fantastic four का, और इससे रिलेटेड भी काफी सारी डिटेल्स निकल कर आई थी। सबसे पहले तो इस फिल्म का टाइटल रिलीज हो चुका है, fantastic four first steps, like baby's first steps. पर यहाँ पर बेबी कहने लायक तो बस वेनेसा कर्बी। एनीवे, ये इस फिल्म का टाइटल है और इस फिल्म की शूटिंग इसी ट्यूसडे से स्टार्ट होने वाली है। जोसेफ क्विन जो कि जॉनी स्टॉर्म का रोल प्ले कर रहे हैं, उन्होंने बताया कि इस फिल्म के थ्रू वो केमिस्ट्री बताना चाहते हैं कि इस फैमिली में कितनी अच्छी केमिस्ट्री है, और जब वो रिहर्सल कर रहे थे तब उनको केमिस्ट्री फील भी हो रही थी, यानी कि जो प्री प्रोडक्शन है वो ऑलरेडी बहुत ही ज्यादा अच्छा है क्योंकि एक्टर्स के बीच में केमिस्ट्री बढ़िया है और वही स्क्रीन पर दिखानी है इनको। साथ ही में इस पैनल के अंदर ना रीड रिचर्ड्स की क्लिप प्ले करी गई थी। रीड रिचर्ड्स का रोल प्ले कर रहे हैं पेड्रो पास्कल, तो उसमें रीड रिचर्ड्स बन रखे थे और वो फिजिक्स की एक क्लास ले रहे थे बिल्कुल ओल्ड स्कूल एक्सेंट में, यानी कि नाइनटीन सिक्सटीज का टाइम था जहां पर वो टीचर बन रखे हैं। लेकिन इससे भी खतरनाक क्लिप थी galactus वाली। तो हाँ, galactus को फाइनली इन्होंने दिखा ही दिया एक कॉमिक एक्यूरेट अवतार में। इस क्लिप का जो डिस्क्रिप्शन है उससे मैं ये समझ पाया हूं कि हमें galactus दिखता है एक बिल्डिंग की रिफ्लेक्शन के थ्रू, मतलब ऐसा पता चलता है कि एक जायंट बीइंग पास में आ रहा है, and Galactus is actually very very giant, मतलब वो पास में नहीं भी आएगा तो भी दिख जाएगा। और साथ ही में डायरेक्टर ने यह भी बताया कि ये रेट्रो फ्यूचर में बेस्ड एक फिल्म होने वाली, यानी कि जो जमाना है वो पुराना है लेकिन टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा एडवांस होगी। तो this is called a retro future, और इसका सेटअप कुछ ऐसा मान लो कि लोकी जैसा हो सकता है। तो यार ये फिल्म भी अगले साल जुलाई में ही रिलीज होने वाली है भाई, 2025 एक बहुत ही खतरनाक साल होने वाला है। और फिर आता है इस शाम का, या कह लो कि सुबह का सबसे शानदार panel, Avengers Doomsday and Secret Wars. तो जो रूमर्स चल रहे थे ना कि रूसो ब्रदर्स शायद से अगली avengers डायरेक्ट करेंगे, वो कंफर्म हो चुके हैं। Russo brothers are back to direct two Avengers movie, एक avengers doomsday जो कि मई 2026 में आएगी और avengers सीक्रेट वॉर जो कि मई 2027 में आएगी। और मैं बता रहा हूं मेरे मित्रों, ये टाइम बहुत जल्दी निकल जाएगा। थ्योरीज बनाते बनाते हम लोग में पहुंच जाएंगे और हमारी थ्योरीज भी गलत हो जाएंगी। लेकिन ना इसके बाद ना स्टेज पर काफी सारे डूम बॉट्स आते हैं मेरे ख्याल से, और फिर आता है असली वाला डूम मास्क पहनकर। फिर वो आगे चलकर आता है और अपना मास्क उतारता है और पता चलता है कि वो Robert Downey junior है। भाई chill chill chill, panic, calm down calm down calm down calm down, कोई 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 पैनिक नहीं करेगा, कोई पैनिक नहीं करेगा, कोई पैनिक नहीं करेगा। ओ क्या क्या क्या, अबे भाई, अपना Iron Man in the same pose from his first film. Robert Downey Jr is now the most famous villain of Marvel, Doctor Doom. तो इसके बारे में ज़्यादा कुछ बताया नहीं गया, लेकिन यहाँ पर Robert Downey जूनियर मास्क उतारने के बाद में कहते हैं न्यू मास्क सेम टास्क। तो सेम टास्क मेरे ख्याल से यहाँ पर रेफर किया जा रहा है जो tony stark का टास्क था अर्थ 616 पर, जहाँ पर वो एक कवच बनाना चाहता था अर्थ के आजू बाजू अल्ट्रॉन की मदद से। तो वैसा ही कुछ टास्क डॉक्टर डूम भी कर रहा है। तो मेरे ख्याल से ना ये थोड़ा ट्रिकी हो सकता है। यहाँ पर दो तीन सिनेरियोज बन रहे हैं। सबसे पहला तो ये है कि जो Robert Downey जूनियर का वर्जन है डॉक्टर डूम का, he is just another variant. लेकिन अगर वो जस्ट अनदर वेरिएंट है ना, तो मेरे ख्याल से मैं बहुत ज्यादा निराश होने वाला हूँ, क्योंकि जिस तरीके से अनाउंसमेंट करी गई है, फैंस को हाइप किया गया है, he should be the main variant, he should be the fucking Victor Von Doom. दूसरा सिनेरियो ये हो सकता है कि he is the Tony Stark hybrid Doctor Doom version, यानी कि दूसरे यूनिवर्स का tony stark, यानी कि अच्छे इंटेंशन वाला बट लाइक डॉक्टर डूम, जो शायद से वही काम करने की कोशिश कर रहा है जो tony stark कर रहा था। तो हाँ, सिचुएशन अभी उतनी पता नहीं है, तो कोशिश कर रहा हूँ कि कुछ एक्सप्लेन कर दूं। अब tony stark तो ना एक शील्ड बनाना चाहता था अर्थ के अराउंड, लेकिन डॉक्टर डूम का जो मोटिव है वो थोड़ा अलग है इस चीज़ से। वो एक ह्यूमैनिटी में ऑर्डर लाना चाहता है, साथ ही में रूल भी करना चाहता है उसके ऊपर। तो हाँ, he is different from Tony Stark. तो एक चीज़ तो कंफर्म है कि कैंग का पत्ता साफ हो चुका है Marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स से, और कैंग डायनेस्टी जैसी अब कोई चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है। लेकिन मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से लोग कैंग, इतने सारे कैंग के वेरिएंट्स दिखा रहे थे और कैंग डायनेस्टी को सेटअप कर रहे थे, मे बी अब ये लोग खूब सारे डॉक्टर डूम के वर्जन दिखाएंगे, और doomsday भी एक तरीके से कैंग डायनेस्टी है, but the villain is Doctor Doom. Let's see क्या होता है। थ्योरीज के लिए हम लोग अलग से वीडियोस बनाएंगे, ये तो सब कुछ सिर्फ अनाउंसमेंट को डिस्कस करने के लिए था। बाकी हाँ, मैंने SDCC का, बाकी हाँ, मैंने SDCC की जब अनाउंसमेंट हो रही थी तब एक रिएक्शन स्ट्रीम भी करी थी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप मेरा रिएक्शन देख सकते हो वहाँ पर, जो कि बिल्कुल नेचुरल है और बिल्कुल काम है। और मेरा Twitch Channel भी है जहाँ पर मैं वॉच पार्टीज करता रहता हूँ, हाउस ऑफ the dragon की, फेमस मूवी, टीवी सीरीज, सब कुछ मैं वहाँ पर देखूंगा, एनिमे भी देखूंगा। तो आप लोग मेरे उस चैनल को भी फॉलो कर लेना, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, जैसे कोई वॉच पार्टी होगी तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। By the way, today was a very huge day, a very happy day for us fans. I hope you enjoyed this video and the surprise that Marvel gave us, and I will see you in the next one.
You want, so tell me you got it right now. But you got it right now. Tell me and you got it right now, now, now. How, how?